तो हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Sandhya computer classes. मैं श्रवण कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। देखिएगा मेरे फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को सूचना मिल चुकी होगी कि भाई जो आपके RSCIT का एग्जाम है, आरकेसीएल ने है जो आपका कैलेंडर जारी कर दिया है मेरे फ्रेंड, जो है 6 मार्च को अभी तक की जो सूचना है उसके हिसाब से जो आपके सितंबर तक के जितने भी बैचेज हैं उनको शामिल किया गया, साथ ही जो री एग्जाम वाले थे उन सभी कैंडिडेट और स्टूडेंट को इस एग्जाम के अंदर शामिल किया गया है। हालांकि इसके बाद वाले जो अक्टूबर बैच वगैरह जो भी हैं उनको अगर शामिल किया जाता है तो उन सभी की नोटिफिकेशन है जो चैनल के माध्यम से आप सभी को सबसे पहले दी जाएगी। तो मेरे फ्रेंड्स, अभी भी आप अगर इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। आज के इस टॉपिक के अंदर आपको टॉप मोस्ट जो है थर्टी फाइव क्वेश्चन बताने वाला हूं। मेरे फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करना ताकि जो भी स्टूडेंट है अगर इस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उन सभी तक है जो ये सूचना पहुंचे कि क्लासेस जो हैं यथावत रूप से आपकी स्टार्ट कर दी गई हैं। और साथ ही सा, जो शाम को आने वाली लाइव क्लासेस के बारे में भी आप जो है एक बार जरूर व्यू करेगा करे, करिएगा उसको भी, ताकि उसके माध्यम से भी आपको बहुत सारा फायदा मिलने वाला है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ज़्यादा आपका टाइम ना लेते हुए आज का सबसे पहला क्वेश्चन मैं स्टार्ट करता हूं कि एक नई प्रेजेंटेशन खाली जगह से बनाई जाती है। तो मेरे फ्रेंड्स, यहाँ से आपको जो क्वेश्चन पूछा है, आपसे ये पूछा है कि भाई आप जो पावर पॉइंट के अंदर प्रेजेंटेशन बनाते हो उसके अंदर जो आप जो नया प्रेजेंटेशन है वो किस किस के माध्यम से बना सकते हैं। तो देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी से उम्मीद है कि आप लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर लिखेंगे। मैं जो है मेरी ओर से आपको जो है एक्सप्लेन करता जाऊंगा। देखिएगा, नई प्रेजेंटेशन के जब भी बात आती है तो खाली प्रेजेंटेशन से भी होता है, मौजूदा प्रेजेंटेशन से भी होता है और आपका डिज़ाइन प्रेजेंटेशन से भी होता है। तो इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। वहीं अगर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण को अतिशीघ्र बनाने हेतु प्रयोग में किसको लाया जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, ये भी क्वेश्चन पावर पॉइंट से ही है। पावर पॉइंट, एक्सेल और वर्ड आपके ऐसे टॉपिक हैं जहां से अगर एग्जामिनर आप, आपको अगर फंसाना चाहेगा तो इसी टॉपिक के अंदर आपको फंसा सकता है। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, हर बार जो है विद्यार्थियों की उम्मीद पे हम खरा उतरते हैं। हर एक विद्यार्थी जो हमसे रेगुलर जुड़ा है, हम दावे के साथ, गारंटी के साथ बोलते हैं कि उसको 90 से क्रॉस हमने करवाया है। आधी मेहनत हमारी रहती है, आधी जो है आपकी, आपकी मेहनत ये रहेगी कि आपको जो क्लासेस हैं उनको रेगुलरली आपको ज्वाइन करना होगा। बाकी जो है चैनल विश्वसनीय चैनल के साथ में है तो आपको कतई जो है चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। तो मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, क्वेश्चन आपके समक्ष कि पावर पॉइंट प्रस्तुतिकरण को अतिशीघ्र बनाने हेतु प्रयोग में किसको लाया जाता है? तो मेरे फ्रेंड्स आप याद रखना कि अगर आपको क्या करना है, पावर पॉइंट के जो प्रेजेंटेशन है उसको अतिशीघ्र बनाना है तो आप क्या करेंगे, ऑटो कंटेंट विजार्ड करेंगे। क्या करेंगे मेरे फ्रेंड्स, ऑटो कंटेंट विजार्ड, यानी ऑप्शन नंबर जो है बी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि प्रेजेंटेशन में विद्यमान सभी स्लाइड का एक जैसा प्रदर्शन चाहने के लिए आप निम्न में से किसका उपयोग करेंगे? तो अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिएगा इस क्वेश्चन के बारे में आप सभी लोग भी कमेंट करेंगे कि आपके पास में जो है प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन में देखिएगा जो भी आपका पेजेस होता है वो आपका क्या कहलाता है, स्लाइड कहलाता है। तो स्लाइड के अंदर जो भी आपकी स्लाइड आपने ली है, अगर आप क्या चाहते हैं कि उस सभी स्लाइडों पे आपका प्रेजेंटेशन एक जैसा दिखे, तो मेरे फ्रेंड्स आप इनमें से किसका उपयोग करेंगे, प्रेजेंटेशन डिजाइन टेम्पलेट, यानी कि ऑप्शन नंबर जो है सी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन की मोशन पाथ क्या है? अच्छा क्वेश्चन है मेरे फ्रेंड्स और काफी बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिएगा मोशन पाथ जो होता है आपका एक मेथड होता है, एक विधि होती है किसको मूव करवाने की। तो आप क्या बोलेंगे, जो आपकी स्लाइड पे जितने भी आइटम्स होते हैं मेरे फ्रेंड्स, आपने जब भी प्रेजेंटेशन लगाया होगा तो उसमें आपने स्लाइड पे कुछ ना कुछ तो आइटम डाले होंगे। तो अगर आप क्या करते हैं कि अगर आपको उस आइटम को मूव कर, करवाना है तो मेरे फ्रेंड्स ये मूव करवाने का एक तरीका होता है जिसको क्या बोला जाता है, मोशन पाथ बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है बी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि एक वर्कशीट में रो तथा कॉलम के टाइटल को होल्ड करने हेतु ताकि वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वे स्क्रॉल ना हो, इसमें से आप किसका उपयोग करेंगे? तो अच्छा क्वेश्चन है और मेरे फ्रेंड जितने भी क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो भी स्टूडेंट अगर इस सेशन से लेट जुड़ रहा है तो उन सभी का जो है संध्या कंप्यूटर एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत करता है। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है कैंडिडेट को इस चैनल के माध्यम से आप सभी को जोड़ना है और जो है आ, कमेंट बॉक्स में आपको जितने भी क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ उनका रिप्लाई भी आपको देना है। अंत में जो है प्यारी से कमेंट करनी है ताकि आप सभी लोगों का जो है रिव्यू कैसा है वो हमें अवश्य पता चले। तो देखिएगा वर्कशीट में रो तथा कॉलम को होल्ड करने हेतु ताकि जब वर्कशीट को स्क्रॉल किया जाए तो वह स्क्रॉल ना हो, इसमें से आप किसका उपयोग करेंगे? तो मेरे फ्रेंड्स आप क्या बोलेंगे कि भाई जो फ्रीज पेन्स कमांड होता है उसका उपयोग करके हम क्या कर सकते हैं कि वर्कशीट में रो तथा कॉलम को होल्ड कर, करते समय उसको स्क्रॉल करने से बचा सकते हैं।
अगला क्वेश्चन कि एक सूत्र बनाने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? तो अच्छा क्वेश्चन है और काफी बार एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो मेरे फ्रेंड्स आप क्या बोलेंगे कि भाई जब भी आपको क्या बनाना है, फॉर्मूला बनाना है, तो आप क्या करेंगे, सेल की वैल्यूज को भी लेंगे और जो सेल के जो संदर्भ होंगे उन दोनों को आप लेंगे, यानी कंटेंट और जो वैल्यू होगी उन दोनों को आपको लेना होगा, तभी आप क्या कर सकते हैं, एक फॉर्मूले को क्रिएट कर सकते हैं। तो अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कि एक कंप्यूटर वायरस जो पहचान को रोकने के प्रयास में एंटीवायरस पर सक्रिय रूप से हमला करता है। तो अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक ऐसा कंप्यूटर वायरस जो आपकी क्या करेगा, आपकी जो आइडेंटिटी है उसको क्या करेगा, रोकने का प्रयास करेगा। और जो आपकी सिस्टम के अंदर क्या होता है, एंटीवायरस होता है जो मोस्टली आपको नॉर्मली क्या करता है कि वायरस से बचाने का काम करता है, लेकिन ये वायरस ऐसा होगा कि उसी एंटीवायरस पे क्या करेगा, एक्टिवली उस पर क्या करेगा, हमले करेगा। तो मेरे फ्रेंड्स उसको हम क्या बोलेंगे, रेट्रोवायरस बोलेंगे। क्या बोलेंगे, रेट्रोवायरस। तो ऑप्शन नंबर जो है बी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। यानी कि रेट्रोवायरस एक ऐसा कंप्यूटर वायरस होता है जो एंटीवायरस पे क्या करता है, सक्रिय रूप से हमले करता है। अगला क्वेश्चन कि सिंगल साइन ऑन का उद्देश्य है, इसमें से ऐसा क्या उद्देश्य है जिसके लिए जो है आपके एसएसओ को बनाया गया है। देखिएगा एसएसओ दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही होगा कि एसएसओ का पूरा नाम बताइए, तो आप सभी को पता रखना है कि सिंगल साइन ऑन होता है। ये मेरे फ्रेंड्स आपका एक सिंगल लॉगिन इंटरफेस का उदाहरण होता है। यानी कि गवर्नमेंट ने क्या किया कि पहले क्या होता था कि जितने भी आपको गवर्नमेंट के माध्यम से यानी जे टू से सेवाएं हैं वो अलग अलग जो प्लेटफॉर्म पर आपको मिलती थी। बाद में क्या हुआ कि जो है एसएसओ एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया जहां से आपको जितनी भी सरकारी सेवाएं हैं वो आपको वहां से मिलने वाली है। तो इसका उद्देश्य क्या है, तो आपकी क्या करना है कि सहायता डेस्क की जो लागत है उसको सबसे पहले कम करेगा, ग्राहक की संतुष्टि को बेहतर बनाएगा और उत्पादकता को बढ़ाने का काम करेगा। तो ऑप्शन नंबर जो है डी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना को राजस्थान में किस तिथि को लागू किया गया था? तो आप सभी लोगों को अच्छे से पता होगा कि भाई जो आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना जो है आपकी 1 सितंबर 2019 को राजस्थान के अंदर लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से राजस्थान संपर्क का एक स्टेप नहीं है। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, सबसे पहले राजस्थान संपर्क आपका क्या होता है, तो ऑनलाइन शिकायत को निवारण करने के लिए जो है राजस्थान सरकार का एक प्लेटफॉर्म होता है। इसके अंदर जो है आपको पांच चरणों से आपकी शिकायत गुजरती है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, उसके बाद में उसका जो है मॉडरेशन है, एलोकेशन है और वेरिफिकेशन है, डिस्पोजल है, ये सारी की सारी चीज़ें उसके अंदर होती है। तो उसके अंदर जो मेरे फ्रेंड्स हैं, तो आपका जो स्क्रूटिनाइजेशन होता है ये ऐसा स्टेप उसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये नॉर्मली ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा नहीं है, और आपको हमेशा जो ऑप्शन में भी दिया जाता है वो स्क्रूटिनाइजेशन को ही दिया जाता है। तो आप प्रीफर करेंगे कि इसको स्क्रूटिनाइजेशन यहाँ से नहीं होता है। अगला क्वेश्चन की मॉक का पूरा नाम क्या है? मेरे फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और जो आपका मॉक होता है वो एक ऑनलाइन शिक्षा का उदाहरण होता है, यानी कि ऑनलाइन जो एजुकेशन है इसके माध्यम से आपको मिलती है। और इसके बारे में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मॉक का पूरा नाम क्या है, तब आपको बताना है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज होता है, या फिर मैसिव ऑनलाइन ओपन कोर्सेज भी आप इसको बोल सकते हैं। इससे जुड़ी हुई संस्था कौन कौन सी होती है? कोर्सेरा है, ईडीएक्स है और खान एकेडमी है। तो ये सारी जो भी हैं इनके बारे में आप पता रखेंगे। यूनिवर्सिटी वगैरह भी इससे जुड़ी हुई संस्था होती है। अगला क्वेश्चन कि क्लाउड स्टोरेज प्लेटफॉर्म का उदाहरण क्या है? तो देखिएगा सबसे पहले अगर बात करते हैं क्लाउड स्टोरेज की, तो आपका क्या होता है क्लाउड स्टोरेज? तो क्लाउड स्टोरेज आपके जो जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको डिजिटली माध्यम से उसको क्या करता है, सुरक्षित रखने का काम करता है। तो देखिएगा गूगल ड्राइव भी होता है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव भी होता है, ड्रॉप बॉक्स भी होता है। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा ई कॉमर्स वेबसाइट का एक उदाहरण है? तो मेरे फ्रेंड्स आप सभी को याद रखना है कि भाई ई कॉमर्स आपकी क्या करती है, वस्तुओं को ऑनलाइन खरीद खरीदने और बेचने के लिए ई कॉमर्स वेबसाइट का यूज़ किया जाता है। आ, तो इसके लिए जो आपका फ्लिपकार्ट जो आपको दिख रहा है ये आपकी एक कैसी वेबसाइट होती है, तो ई कॉमर्स वेबसाइट होती है। बाकी जो भी फेसबुक है, ट्विटर है, ये आपकी सोशल नेटवर्किंग साइट है, और टाइम्स ऑफ इंडिया आपका क्या है, न्यूज़पेपर होता है। अगला क्वेश्चन कि जॉब सर्च वेबसाइट का उदाहरण है, तो आप क्या बताएंगे कि नौकरी डॉट कॉम भी होता है, मॉन्स्टर डॉट कॉम भी होता है, टाइम्स जॉब डॉट कॉम भी होता है। तो तीनों के तीनों विकल्प हैं जो यहाँ से आपके बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन कि रुपए कार्ड क्या होता है? तो मेरे फ्रेंड्स जो आपका रुपए कार्ड होता है वो आपका घरेलू डेबिट कार्ड भी होता है, सबसे पहली बात तो ये। उसके बाद में इसको जो है लागू किसने किया है या फिर इसको प्रस्तुत किसने किया है, तो एनपीसीआई यानी कि राष्ट्रीय भुगतान निगम ने इसको क्या किया, लॉन्च किया था। और ये सभी एटीएम और पीओएस यानी कि पॉइंट ऑफ सेल मशीनों पे ये क्या होता है, स्वीकृत होता है, संचालित होता है। तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि यूपीआई में पुश टेक्नोलॉजी का उपयोग कब किया जाता है? मेरे फ्रेंड्स देखिएगा वर्ड पे थोड़ा ध्यान देना, पुश का मीन्स क्या होता है, धक्का देना होता है। यूपीआई का पूरा नाम भी आपसे पूछा जाता है तो आप क्या बताएंगे, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस इसका पूरा नाम होता है। और जो इसके अंदर जो पुश टेक्नोलॉजी है ये मेरे फ्रेंड्स आपकी यूज आती है पैसों को बेचने के लिए, यानी पुश आप कब कर रहे हो, जब किसी को आप धक्का दे रहे हो। और यूपीआई के मामले में धक्का देने का मीन्स यही है कि पैसों को भेजना। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है।
अगला क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा ऑनलाइन का एक फ़ायदा नहीं है, यानी कि ऑनलाइन आप किसके बारे में बोला, ऑनलाइन शॉपिंग बोल सकते हो आप, या ई कॉमर्स वेबसाइट आप बोल सकते हैं, या फिर ऑनलाइन बैंकिंग बोल दो, है ना। ऑनलाइन बैंकिंग का फ़ायदा नहीं है। तो मेरे फ्रेंड्स देखिएगा कि समय की बचत होती है, लागत भी आपकी कम लगती है, खाते की सुरक्षा भी होती है, और इंटरनेट कनेक्शन के लिए, सॉरी उपयोग करने के लिए इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता, तो ये आपका कोई फ़ायदा नहीं होता है। ये तो मेरे फ्रेंड्स आपकी क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि अगर आपको ऑनलाइन बैंकिंग करनी है तो आपको इंटरनेट की आवश्यकता होगी। तो ऑप्शन डी जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट विकल्प हो जाता है। अगला क्वेश्चन की मॉडेम का पूरा नाम क्या है, तो आप सभी लोग क्या बताएंगे, मॉड्यूलेटर टू डीमॉड्यूलेटर इसका पूरा नाम होता है। ये क्या करता है कि टेलीफोन लाइनों पे जो आपके एनालॉग सिग्नल्स होते हैं उसको किस में बदलता है मेरे फ्रेंड्स, डिजिटल सिग्नल के अंदर बदलने का काम करता है। अगला क्वेश्चन कि डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन पर पहुंचने के लिए कौन से ऑप्शन का यूज़ किया जाता है, तो आप मेरे फ्रेंड्स क्या बताएंगे कि आपका जो बुकमार्क होता है वो आपको क्या करता है कि ये डॉक्यूमेंट में किसी निश्चित लोकेशन तक आपको पहुंचाने के लिए यूज़ में लिया जाता है। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित उपकरणों में से कौन से उपकरण तेजी से कंप्यूटर गेम्स को खेलने के लिए या कंट्रोल करने के लिए यूज में लिए जाते हैं, तो देखिएगा नॉर्मली तो ये लिए जाते हैं, बट जो आपका जॉयस्टिक है इसको मेरे फ्रेंड्स जो है स्पेशली आपका कंप्यूटर के अंदर गेम्स को खेलने के लिए इसका यूज किया जाता है। ये एक आपकी इनपुट डिवाइस होती है जो पॉइंटिंग प्रकार की इनपुट डिवाइस की श्रेणी में आती है। अगला क्वेश्चन कि विंडोज़ 10 में प्रोग्राम इंस्टॉल करने के लिए क्या क्या विकल्प होते हैं, तो देखिएगा विंडोज़ स्टोर से भी आप किसी भी प्रोग्राम को इंस्टॉल कर सकते हैं, इंटरनेट से भी कर सकते हैं, सीडी डीवीडी से भी कर सकते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन राइट तो क्या हो जाता है, उपरोक्त सभी। एक यही क्वेश्चन आता है अदर लैंग्वेज में आपसे पूछा जाता है कि कौन सा नहीं है, तब आपको पूछा जाता है कि वर्ड की फाइलों से, क्या पूछेगा, वर्ड की फाइलों से। तो आप याद रखना कि उस टाइम में जो असत्य कथन है वो क्या हो जाएगा कि आप वर्ड की फाइलों से हैं तो प्रोग्राम को इंस्टॉल नहीं कर सकते, बाकी इन तीनों से आप क्या कर सकते हो, आप आसानी से कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि आपकी कंप्यूटर में ईमेल डाउनलोड करने के लिए किस प्रकार के मेल अकाउंट की आवश्यकता होती है, तो मेरे फ्रेंड्स आप क्या बताएंगे, POP3 यानी पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल जो आपकी होती है ये आपका एक आउटलुक अकाउंट के अंदर ईमेल को डाउनलोड करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। वही बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस की, तो इसका बिजनेस यानी व्यापार में इसका यूज़ लिया जाता है।
अगला क्वेश्चन कि कौन साइबर खतरे का एक प्रकार है? तो मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, मेलवेयर भी आपके होते हैं, फिशिंग भी होते हैं और पासवर्ड हमले भी होते हैं। तो उपरोक्त सभी यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट विकल्प हो जाता है। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, सेशन से जो लेट जुड़ रहे हैं उन सभी स्टूडेंट का जो है संध्या कंप्यूटर तहे दिल से स्वागत करता है। मेरे फ्रेंड्स सेशन से अभी अगर जुड़े हैं तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि जो है ये क्लासेस जो संध्या कंप्यूटर की ओर से आप सभी के लिए लाई जा रही हैं ये उन सभी विद्यार्थियों तक पहुँचे जो इस बार जो है RSCIT exam में 90 से पार करना चाहते हैं। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा, हर बार विद्यार्थियों की उम्मीद पे हम बिल्कुल खरा उतरते हैं और इस बार भी है जो आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूं कि जो रेगुलरली जुड़ेगा उसको निश्चित ही अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। देखिएगा अगला क्वेश्चन के निम्न में से कौन सी सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है? तो मेरे फ्रेंड्स आप याद रखेंगे कि आपकी जो सोशल नेटवर्किंग साइट की जब बात आती है तो फेसबुक भी होती है, माई स्पेस भी होती है, फ्लिकर भी होती है, विकीपीडिया जो है ये आपका नहीं होता है। विकीपीडिया तो क्या होता है, एकदम मुक्त विश्वकोश का उदाहरण होता है, यानी कि ओपन वेबसाइट होती है जो किसी कम्युनि किसी कम्युनिटी की होती है, यानी सिंगल व्यक्ति की ना होके ये एक समुदाय की वेबसाइट होती है। अगला क्वेश्चन कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में किस कमांड के द्वारा बहुत सारे जो व्यक्तियों को एक साथ मेल किया जा सकता है? तो आप उस केसेस में क्या बोलेंगे कि जो मेल मर्ज है वो मेरे फ्रेंड्स आपको क्या करता है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बहुत सारे व्यक्तियों को एक साथ मेल भेजने के लिए मेल मर्ज का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन कि डॉट जो गवर्नमेंट है डॉट ई डी यू है, ये जो आपके एक्सटेंशन होते हैं, एक्सटेंशन का मीन्स जो होता है आपकी वेबसाइट के जो पीछे लगे हुए नहीं होते dot com, dot in, dot E D U, dot net, dot G O V, तो ये सारे के सारे एक्सटेंशन हैं और इन एक्सटेंशन को मेरे फ्रेंड्स क्या बोला जाता है, टॉप लेवल डोमेन बोला जाता है। ऑप्शन सी जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन की जो आपका राजमेघ होता है ये क्या होता है? तो आप क्या बोलेंगे कि भाई राजमेघ आपके क्या है, राजस्थान क्लाउड स्टोरेज, जो राजस्थान क्लाउड आपका होता है। तो ऑप्शन सी जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की I R C T C यानी कि जो इसका पूरा नाम ही पूछा है, अदरवाइज तो मैं पहले से ही बता देता कि I R C T C का पूरा नाम आपसे पूछा है, तो इसका जो पूरा नाम है वो मेरे फ्रेंड्स क्या हो जाता है कि Indian railway catering and tourism corporation, option A जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अ, अगला क्वेश्चन की आपसे पूछा है कि निम्न में से कौन सा असली सुरक्षा और प्राइवेसी रिस्क का उदाहरण नहीं है? तो मेरे फ्रेंड्स आप क्या बोलेंगे कि जो हैकर्स होते हैं ये आपके असली सुरक्षा और प्राइवेसी रिस्क के उदाहरण नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन कि दस्तावेज में हेडर और फुटर को डालने का मूल उद्देश्य क्या होता है? तो आप सभी लोग अच्छे से जानते हैं कि जो आपका डॉक्यूमेंट होता है उसके दिखावट को सुधारने के लिए हेडर और फुटर को डाला जाता है।
अगला क्वेश्चन कि एक सर्च इंजन कंटेंट को खोजते समय किन प्रक्रिया को संभालता है? तो मेरे फ्रेंड्स याद रखेंगे web spider, search engine, indexing, उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन कि यदि आपको एक मेल प्राप्त होता है जिसमें आपके यूज़र नेम और पासवर्ड की मांग की जाती है तो ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे, उसको ईमेल प्रदाता के माध्यम से क्या करेंगे, फिशिंग रिपोर्ट करेंगे, है ना, स्पैम के रूप में उसको क्या करेंगे, रिपोर्ट करेंगे। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कि जब कोई यूज़र खाली जगह पर माउस ले जाता है तो वह हैंड के आकार का हो जाता है, तो क्या है, हाइपर लिंक। इन सभी के बारे में जैसे जैसे आप हमसे रेगुलर जुड़े रहेंगे, रेगुलरली बताता रहूँगा। अभी क्या है, समय की थोड़ी जो है पाबंदी रहती है, उसके हिसाब से हमें वीडियो को बनाना होता है। वीडियो को ज़्यादा लेंथी भी नहीं करना होता है कि भाई स्टूडेंट को जो है कम चीज़ें हैं जो ज़्यादा समय में समझ आए। तो मेरे फ्रेंड्स आप क्या करेंगे, रेगुलर जब भी हमसे जुड़े रहेंगे तो ये चीज़ें आपको काफ़ी आसानी से जो है समझ में आने लगेगी। तो देखिएगा कि निम्न में से जो कौन सी प्रक्रिया माउस से संबंधित है, तो ड्रैग करना भी होता है, सिंगल क्लिक भी होता है, डबल क्लिक भी होता है, तो उपरोक्त सभी जो हैं यहाँ से आपका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाता है। आज का अंतिम और आखिरी क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा ईमेल से संबंधित फोल्डर नहीं है, तो मेरे फ्रेंड सेंट मेल भी होता है, ड्राफ्ट भी होता है, स्पैम भी होता है, कंपोज आपका नहीं होता है। तो आप सभी लोग याद रखेंगे कि भाई जो कंपोज आपका किसी भी प्रकार का फोल्डर नहीं होता, यहाँ से तो आप क्या कर सकते हैं, ईमेल को क्रिएट कर सकते हैं। तो ये थे मेरे फ्रेंड्स आपके top most thirty five question. I hope आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो को पसंद किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। मेरे फ्रेंड्स देखिएगा कि जो संध्या कंप्यूटर की ओर से आप सभी के लिए ये पहल लाई गई है, इन सभी को जो है आप सभी विद्यार्थियों को अधिक से अधिक स्टूडेंट तक पहुंचाना है और आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने की जो पूरी की पूरी गारंटी है इस टीम ने ले रखी है। तो विश्वास बनाकर रखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब और लाइक करते रहिएगा। इसी आशा और इसी उम्मीद के साथ में कि आप हमसे रेगुलर जुड़ के आप भी करेंगे इस बार 90 को पार। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ और शाम को लाइव क्लासेस के साथ में भी मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।